स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम Ballot Box में और आज हम Ballot Box के दरमियान पहुंच गए हैं प्रधानमंत्री मोदी के संसदीय क्षेत्र के रोहनिया विधानसभा में। रोहनिया विधानसभा का वो गांव जो कि मदन मोहन मालवीय के बगिया के जस्ट सटा हुआ है, या यूं कहे कि उनकी बगिया के पीछे नासिरपुर जो गांव है वहां हम आ पहुंचे हैं और वहां की जनता से जानेंगे कि क्या-क्या एजेंडे थे जो पिछले पाँच सालों में जो भी पार्टी के नेता थे या जो विधायक थे उन्होंने कहे थे, लेकिन वो पूरे नहीं हुए।
काशी में कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ है।
पिछली सारी सरकारें सब बेकार हैं।
रोड बनवाना विकास नहीं होता, नाली खुदवाना विकास नहीं होता।
नरेंद्र मोदी के आने के बाद बनारस का अस्तित्व बहुत आगे बढ़ गया।
यहाँ विकास के लिए कोई प्रयासरत है ही नहीं।
नोटा का बटन दबा के इनको एक सीख देनी चाहिए।
सारी जिम्मेदारी सरकार की ही नहीं होती।
ऐसे में सीधे बात करते हैं जनता से और जनता से ही जानते हैं कि क्या असल मायने में मुद्दे थे, क्योंकि पहले भी नेता आए होंगे और अब फिर नेता आने शुरू हो गए होंगे। इस बार क्या आप देखेंगे और पिछला कौन सा ऐसा कार्य है जिसको लेकर आप संतुष्ट हैं? अगर संतुष्ट नहीं हैं तो ऐसी कौन सी बातें हैं जिसको लगता है कि इस बार आने वाली सरकार पूरी करेगी?
सरकार को एक बार बदलना चाहिए। हमने दो बार जो बसपा को देखा, दो बार सपा को देखा, लेकिन देश प्रदेश मतलब जहाँ भी इनकी मतलब सरकारें रही हैं कहीं कोई विकास नहीं है। आज जिसका तस पड़ा हुआ है।
कौन सी पार्टी है जो विकास करेगी और क्या पिछली पार्टी ने सही मायने में कोई विकास नहीं किया है आपके क्षेत्र में?
पिछली सारी सरकारें सब बेकार हैं, सिर्फ मोदी जी देश की उम्मीद है। मोदी जी के पार्टी बीजेपी को यहाँ पर जनता पूर्ण बहुमत से सरकार बनाएगी।
आगे भी चलते हैं। क्या है समस्याएं जिसको समाधान करना चाहिए था प्रत्याशियों का और उसका समाधान नहीं हो पाया? क्या देख के आप इस बार मत करने जा रहे हैं?
जो, जो प्रतिनिधि इस क्षेत्र का विकास करेगा उसको हम लोग वोट करेंगे। उसे अखिलेश यादव ने यहाँ बहुत अच्छा मतलब UP में अपने सेल्फ में बहुत अच्छा काम किया है। लोग उसे देख भी रहे हैं, माने या ना माने अलग की बात है, लेकिन अखिलेश ने सेल्फ में अपना अच्छा काम किया है।
मिली जुली प्रक्रिया है, कुछ लोग बीजेपी के फेवर में है तो कुछ लोगों का मानना है कि साफ तौर पर अखिलेश यादव ने कार्य किया है तो वो एक बार फिर से अखिलेश पे भरोसा जता सकते हैं। कुछ युवा भी हैं, युवाओं से भी बात करते हैं। शिक्षा की बात हो सबसे पहले युवा का ही चेहरा सामने आता है। शिक्षा के दृष्टिकोण से अगर नासिरपुर की बात की जाए तो कितना विकास हो पाया है?
देखिए, शिक्षा क्या किसी भी क्षेत्र में आ, काशी में कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ है। हमने नरेंद्र मोदी को वोट इसलिए दिया था कि एक ऐसे नेता हैं जो देश के साथ साथ अपने कार्य क्षेत्र में भी डेवलपमेंट करेंगे, पर डेवलपमेंट के नाम पे कुछ नहीं हुआ है। जो मूलभूत सुविधाएं थी जो होनी चाहिए यहाँ पे, बिजली, पानी, रोड की व्यवस्था कुछ नहीं हुआ है। जिस उम्मीद से सारे लोगों ने बीजेपी और खास करके नरेंद्र मोदी को यहाँ से प्रत्याशी के तौर पर वोट दिया था, उस उस पर एकदम वो खरा नहीं उतरा है।
लोकसभा के बाद अब विधानसभा की बारी है, तो विधानसभा में आपको क्या लगता है कि कौन सी सरकार बनेगी जो युवाओं की जो समस्या है उसको समझ पाएगी?
खैर, युवाओं की समस्या के हिसाब से तो हम लोग सपा की तरफ जाना चाहेंगे, क्योंकि हमारा जो प्रत्याशी है सपा का जो मेन कैंडिडेट है जो UP के लिए है अखिलेश यादव है, तो सारे युवा अखिलेश यादव के साथ जाना चाहेंगे।
और भी लोग हैं, उनसे भी बात करते हैं सीधे तौर पर और जानते हैं कि क्या है दिक्कतें, क्या है समस्याएं, उनसे सीधा समझते हैं। बात की जाए आपके गांव की नासिरपुर की, कितना विकास हो गया है और क्या कमियां रह गई और क्यों कमियां रह गई हैं?
सबसे पहले लोगों को ये समझना चाहिए कि विकास का मतलब क्या होता है। रोड बनवाना विकास नहीं होता, नाली खुदवाना विकास नहीं होता। विकास का मतलब होता है शिक्षा में विकास, विकास का मतलब होता है स्वास्थ्य में विकास। मैं पूछता हूँ इस पूरे रोहनिया विधानसभा में कितने स्वास्थ्य केंद्र बनवाए गए हैं, शिक्षा के लिए कितने स्कूल खुलवाए हैं।
किससे उम्मीद है, कौन बनवाएगा?
जैसे शिक्षा के क्षेत्र में आप विकास की बात कर रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये प्रदेश सरकार शिक्षा के स्तर को कहाँ ले जाती है और क्या करती है, यह किसी से छुपा हुआ नहीं है। शिक्षा के लिए जो योग करना चाहिए, शिक्षा के माध्यम से जैसे जितनी भी प्रदेश में हमारे सरकार द्वारा नियुक्तियां की गई, जिसमें सीधे सीधे शिक्षित लोगों की भागीदारी होती है, युवा वर्ग की कह सकते हैं भागीदारी होती है, मगर ये युवा वर्ग देख रहा है कि कोई भी एक वैकेंसी, कोई भी एक अपॉइंटमेंट जो कि तीन चरणों में होती है, प्री मेंस इंटरव्यू, मगर इस प्रदेश सरकार में वो पांच चरणों में होती है, उसे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से होकर गुजरना पड़ रहा है। इस वजह से युवा बहुत
विधायकी का चुनाव है, कौन सा ऐसा विधायक आपको लगता है जो तमाम तरह की जो आपकी समस्याएं हैं उसको दूर कर सकेगा? क्योंकि अब यहाँ से विधायक सिर्फ यहीं तक की समस्या को यहीं ना समझे, वो कहीं ना कहीं लखनऊ जाए और दिल्ली जाए, ताकि जो समस्याएं हैं, मूलभूत समस्या जैसे आपने बात की शिक्षा की, स्वास्थ्य की, रोजगार की, इन सब चीज़ों पे पूरी तरह से विश्लेषण हो सके और समस्याओं का जो है समाधान निकाला जा सके। कौन विधायक है जो इसको पूरा कर सकता है?
देखिए, विधायक की बात करेंगे तो कौन विधायक पूरा करेगा? तो जिस समय चुनाव की बात आ रही है, इस समय सारे विकास के मुद्दे बंद हो चुके हैं। सिर्फ और सिर्फ एक मुद्दों पर चुनाव लड़ा जा रहा है और उस मुद्दे का नाम है जातिगत समीकरण। कोई भी पार्टी हो इसी इर्द गिर्द खेल रही है। अभी लोग कह रहे थे, यही समाजवादी पार्टी कह के आई थी कि ये लोग जनता दल के घटक है और इन लोग का उदय इसलिए हुआ था कि गैर कांग्रेसी मूवमेंट, और आज हम प्रदेश में देख रहे हैं कि जो 50 सालों में राज किया उसी के साथ गठबंधन कर कर आप उसे सही बना रहे हैं या गलत बना रहे हैं, हम कुछ कह नहीं सकते, जनता समझेगी।
आपका क्या मानना है, कौन है जो विकास करेगा और नासिरपुर की जो समस्याएं थी, क्या विधायक जी ने उसको सही मायने में दूर करने का प्रयास किया है?
जहां तक भाजपा की बात रही या समाजवादी पार्टी की, सबका सबकी हालत यही रही है कि शिक्षा को पीछे ले जाइए, शिक्षा के पहले नंबर के दुश्मन हैं, समझ रहे हैं। और रही बात भारतीय जनता पार्टी की, तो ये तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को ही ख़त्म कर सकती है। तो आप अपनी समस्याओं को आर्टिकुलेट कैसे करेंगे?
समस्या तो दूर की बात है, पहले आर्टिकुलेशन ही खत्म हो जाएगा, उसकी चोट ज़्यादा गहरी है। तो इसलिए आप बेटर लेसर इविल को चूज करेंगे। तो इसलिए मुझे लगता है कि बसपा और सपा में से आप चूज करिए, भाजपा तो समस्या को आर्टिकुलेट ही नहीं करने देगी।
साफ तौर पर अगर भाजपा की बात करें तो भाजपा से असंतुष्ट हैं और इनका सीधे तौर पर करना है कि अगर चयन करना है तो सपा या बसपा में से चयन किया जाए ताकि जो युवाओं की समस्या है वो दूर हो सके। हमारे साथ बुजुर्ग भी हैं तो उनसे भी हम बात करते हैं क्योंकि अनुभव बहुत ज़्यादा बोलता है। अगर आपकी बात की जाए तो आप तमाम लोगों को देखे होंगे, कई नेताओं को देखे होंगे और, और फिर इस बार नेताओं को देख रहे हैं, क्या लगता है कि कौन है जो समस्याओं का दूर कर सके?
जी, मैं इस शहर में तो पंद्रह सोलह साल से रह रहा हूँ, लेकिन जो भी काम हुआ है बनारस के अंतर्गत या होने वाला है या हो रहा है, ये मात्र ढाई तीन साल के अंतर्गत हो रहा है। और नरेंद्र मोदी के आने के बाद बनारस का अस्तित्व बहुत आगे बढ़ गया है।
बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से ठीक पीछे गांव है, उसके बाद भी विकास जो है वो नहीं हो पाया।
सुनिए सुनिए सुनिए, ये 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 रोड जो है इतनी सकरी थी, ये सपा सरकार की ये देन है, योगी रामदेव यादव ने बनवा दिया।
नहीं हो पाया, बिल्कुल ही नहीं विकास हो पाया। यहाँ विकास के लिए कोई प्रयासरत है ही नहीं। यहाँ का लोकल नेता भी नहीं प्रयासरत है कि इसको देखा जाए।
भैया अगर बात की जाए तो आप भी एक युवा हैं, कुल मिली जुली प्रक्रिया देखने को मिल रही है, आपको क्या लगता है कि क्या नासिरपुर का विकास जो है वो बस इस अधेड़े में नहीं हो पाया क्योंकि लोग जो है यहाँ के वो बीजेपी को फेवर करते हैं और जो विधायक हैं वो सपा से?
नहीं, ये उधेड़ बुन का गेम ही नहीं है, कौन किसको फेवर करता है। सारा नेतृत्व चाहे वो विधानसभा का हो या संसद को, उनको कोई मतलब ही नहीं है जनता के बुनियादी मुद्दों से। तो हर बार बनारस अगर इतिहास रास्ता आया तो मैं युवा होने के नाते यही आह्वान करूंगा कि इस बार नोटा की सरकार बनवाई जाए और बहुमत में नोटा पे बटन दबाया जाए ताकि इन्हें एक सीख इन्हें भी मिले और नोटा को लेकर कोई बहुत बेहतर कदम आगे इलेक्शन कमीशन उठा पाए।
सीधे तौर पर ऐसे भी युवा हैं जिनका कहना है कि नोटा का उपयोग हो ज़्यादा से ज़्यादा ताकि जो आ, सरकारें हैं या फिर जो प्रत्याशी हैं उनको सीधे तौर पर पता चल सके कि जनता जो है वो अब जागरूक हो चुकी है। चुनाव है तो ऐसे में नेता आ रहे होंगे, क्षेत्र घूम रहे हैं, सभी नेता, सभी दल के नेता, आपको क्या लगता है कौन सा नेता उसमें सर्वश्रेष्ठ?
देखिए, नेता सर्वश्रेष्ठ है कि नहीं है ये तो हम बाद में डिसाइड करेंगे, पहले मूलभूत समस्या है।
जनता लोकतंत्र का पर्व है, जनता ही डिसाइड करती है, जनता ही विधानसभा भेजती है और जनता ही सदन भेजती है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन नासिरपुर की जो मूलभूत समस्याएं हैं वो मैं आपको उससे अवगत करा दूं कि शिक्षा के क्षेत्र में नासिरपुर का क्या स्थान है। आज प्राथमिक विद्यालय नासिरपुर के आप स्थिति देखिए कि शिक्षक वहाँ अगर 10 बजे उसको पहुँचना है तो शिक्षक 2 बजे पहुँचता है। और छात्रों की स्थिति देख लीजिए, यहाँ पे स्वास्थ्य की क्या सुविधाएं हैं, कितने यहाँ पे प्राथमिक केंद्र हैं। तो अब मेरा मानना है कि अब इनको एक सीख सीख के लिए नोटा का ही प्रयोग करना चाहिए। नोटा का बटन दबा के इनको एक सीख देनी चाहिए कि नहीं, अब जनता जागरूक हो, हो गई है, अगर आप काम नहीं करेंगे तो ये आपको सीख देंगे।
आपकी व्यक्तिगत राय क्या?
पहली बात तो मैं नोटा का विरोध करता हूँ। जैसे कि अगर दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेटिक ये कंट्री है हमारी कंट्री तो नोटा की तरफ जाना ये एक सुझाव नहीं है, ठीक है। और अगर काम की बात करें तो जो बनारस है, ये नॉलेज ऑफ कैपिटल भी बोला जाता है। बहुत सारी यूनिवर्सिटी है यहाँ पे, देश की सांस्कृतिक राजधानी है।
देश की सांस्कृतिक राजधानी है।
यहाँ पे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है, महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी है, जगतपुर डिग्री कॉलेज है, UP कॉलेज है, बहुत सारे यूनिवर्सिटी, बहुत सारे कॉलेज हैं। तो एजुकेशन में तो ठीक है, ठीक है। और दूसरी बात स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य में बनारस की बात मत करिए, जो इस प्रदेश का सबसे अनडेवलप्ड डिस्ट्रिक्ट है, चंदौली है, लखनऊ के बगल में है, सीतापुर है, वहाँ पे जाके आप देखिए समाजवादी।
रोहनिया विधानसभा की बात करें अगर सीधे तो रोहनिया विधानसभा में क्या हुआ है और क्यों नहीं हुआ है?
जैसे ये जो गांव है ये थोड़ा शहरीकरण में आता है, ठीक है। जो ये जो शहर, ये जो एरिया है ये थोड़ा शहर एरिया में आता है। अभी आप गांव एरिया में जाएंगे, वहाँ समाजवादी एम्बुलेंस चल रहा है, फ़ोन करते हैं लोग, पंद्रह से बीस मिनट में एम्बुलेंस आती है। मैं खुद जानता हूँ, लोग बताते भी हैं। तो स्वास्थ्य स्वास्थ्य भी काम चल रहा है। ये जो सड़क है, बहुत सारी गवर्नमेंट यहाँ आई गई, ये गवर्नमेंट, ये सड़क बनी तो सपा की गवर्नमेंट में बनी। मैं मानता हूँ कि ठीक है, यहाँ का हो सकता है प्रत्याशी खराब हो, लेकिन जो अपना मेन है, जो मुख्यमंत्री बनेगा, वो अच्छा है, वो अच्छा काम कर रहा है प्रदेश।
यानी अखिलेश यादव जो है वो आपके नज़र में अच्छे हैं।
अखिलेश यादव अच्छा काम कर रहे हैं, हाँ अच्छा काम कर रहे हैं।
जी, रोहनिया विधानसभा की मैं भी बात कर रहा था, रोहनिया विधानसभा की मैं बात कर रहा था, यहाँ का प्रत्याशी सही नहीं है,
यहाँ का प्रत्याशी भले गलत हो सकता है, किसी एक प्रत्याशी के लिए हम, हमारा जो मेन उद्देश्य है मुख्यमंत्री चुनना, मुख्यमंत्री तो अच्छा है। जैसे हम लोगों ने क्या किया, लोकसभा में हम लोगों ने मोदी जी को वोट दिया,
हालांकि मुख्यमंत्री तक जो प्रस्ताव है, मुख्यमंत्री तक जनता की समस्या जो है वो एक विधायक ही पहुंचाता है, लेकिन अगर आपके विधायक अच्छे नहीं होंगे तो मुख्यमंत्री अलग अलग विधानसभा
विधायक, लेकिन एक जनता जन, जनता के पास
नहीं तो उनको बदला जाएगा ना।
403 विधानसभा है।
जनता के पास इतनी भी ताकत है कि वो डायरेक्ट अखिलेश यादव के पास जाके मिल सकती है। ऐसा नहीं है कि विधायक के ही थ्रू जाएगा, बहुत सारे रूल रेगुलेशन है यहाँ पे।
आम जनता है भाई।
और भी जनता इधर भी हम बात करते हैं सीधे तौर पर, क्या समस्याएं हैं, किस तरह की दिक्कतें हैं जिसका जिसको दूर नहीं किया गया है, और अब क्या-क्या चुनावी मुद्दे हैं जिसको लेकर प्रत्याशी आप लोगों के पास तक आ रहे हैं?
सबसे बड़ा चुनावी मुद्दा इस समय अभी जातिगत समीकरण ही बन के रह गया है, जो कि होना चाहिए शिक्षा, स्वास्थ्य और कैसे जीव आ, मतलब आ, मनुष्य के जीवन का में कैसे विकास हो, उस पर ध्यान देने के बजाय लोग जातिगत समीकरण पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। यहाँ पे सपा और भाजपा, बसपा सारे लोग जातिगत समीकरण पर लगे हैं।
आपका क्या मानना है, कौन है जो युवाओं के लिए सोचेगा? और
सबसे पहले सबसे पहले ये बात हमको समझनी होगी कि सारी जिम्मेदारी सरकार की ही नहीं होती है। सबसे महत्वपूर्ण ये है कि मैं जानता हूँ कि अखिलेश पूरा काम करेंगे, एक अकेला इंसान क्या क्या कर सकता है। अगर वहाँ पे कूड़ा फेंका जा रहा है तो एक हम ही लोग द्वारा फेंका जा रहा है, ना कि अखिलेश द्वारा फेंका जा रहा है। तो मैं यही मानना है कि अगर मैं खुद सुधर रहा हूँ तो कहीं ना कहीं सरकार का मतलब ही होता है कि साथ में चलना, ना कि सरकार के विपरीत चलना। और अगर ये अलार्मिंग भी है काफ़ी, अगर युवा आज का युवा आप देख रहे हैं अगर नोटा की तरफ जा रहा है तो ये सभी पार्टियों को, न कि सिर्फ अखिलेश को, न कि सिर्फ मोदी को, सभी को समझना होगा कि नोटा की तरफ क्यों जा रहा है। या तो असंतुष्टि है। मैं जानता हूं कि जो भी आदमी डेवलपमेंट होता है वो स्लोली एंड ग्रेजुअली होता है, लेकिन उसके लिए इतना भी धीरे नहीं होना चाहिए कि हमको लगने लगे कि नहीं कुछ हो ही नहीं रहा है। जो जनता है वो कमाने के लिए सक्षम है। मैं कमा सकता हूँ, मैं खुद कमा सकता हूँ, मैं पढ़ लिख रहा हूँ, लेकिन मेरे हाथ में कुछ चार पांच चीज़ें नहीं है। मैं उसका नाम जरूर लेना चाहूँगा, बिजली, पानी, सड़क, स्वास्थ्य और शिक्षा। इस चीज़ पे स्वास्थ्य के बारे में हम लोग को खुद नहीं पता। यहाँ पे कितनी होम बेस्ड डिलीवरी हो रही है, कितनी होम बेस्ड डिलीवरी हो रही है, कितनी घर पे डिलीवरियाँ हो जा रही है, लोग पहुँच नहीं पा रहे हैं, ये चीज़ हम लोग को पता है? बिल्कुल नहीं पता है। किस नेता ने इस चीज़ का ध्यान रखा? कितनी इम्यूनिटी मतलब वहाँ पे वैक्सीनेशन पूरा कवर कर पा रहे हैं? आपको बता दें वैक्सीनेशन में हम लोग का स्थिति बिहार से भी बदतर है। Hundred percent routine immunisation cover हम लोग नहीं कर पा रहे हैं। जो बच्चा स्वस्थ ही नहीं रहेगा वो आगे चल के क्या देश का भविष्य सुधारेगा।
लोग जो हैं वो अभी तक असंतुष्ट भी हैं और कार्यों को लेकर कहा जाए, विकास को लेकर कहा जाए, जो एजेंडे हैं, जो मैनिफेस्टो में कहे जाते हैं कि सही मायने में जो विकास है वो होगा, युवाओं को लेकर विकास होगा, लेकिन वो जमीनी हकीकत से काफी दूर है।
गंगा किनारे बनारस के दशाश्वमेध घाट पर मौजूद है। यहाँ पर हम जनता से बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर के जनता की क्या उम्मीदें हैं, किस सरकार ने पिछले पुराने समय में क्या काम किया, जितने दावे किए गए थे, जितने वादे किए गए थे, वो दावे और वादे पूरे हुए कि नहीं। यहाँ पर घाटों पर हम खास तौर पर अगर बात करें तो जो पंडा है, जो यहाँ के जो मल्लाह हैं, जो नाविक समुदाय है, उनसे भी हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि वो उनके कसौटी पर कौन अब तक खरा उतर पाया है।
बनारस आज जो 20 साल पहले था, आज भी उसी तरह है।
गठबंधन भाई अपने फायदे के लिए अखिलेश जी ने किया है।
सरकार तो बीजेपी की ही आनी चाहिए।
सबसे पहले हम शुरुआत आपसे करेंगे। आप बताइए कि आप घाट पर ही रहते हैं, यहाँ के रहवासी हैं आप, किस तरीके से आप देखते हैं चुनाव को और क्या कुछ आप सोच करके मतदान अपना अपने मतदान का प्रयोग करेंगे और क्या कुछ आपके दिमाग?
हम लोग यहाँ के रहने वाले हैं, जनता हैं और सारे लोग आते हैं हमारे बनारस काशी नगरी में। बस जब चुनाव की माहौल आती है सारी घोषणा करते हैं, सारे अच्छे दिन आने वाले, ये कर, ये करना है, वो करना, मेट्रो बिछाना है, हम ये कर देंगे, यहाँ के रोड साफ कर देंगे, क्लीन कर देंगे, यहाँ घोषणा कर देते हैं, लेकिन कार्य कुछ नहीं होता है। बनारस आज जो 20 साल पहले था, आज भी उसी तरह है, कुछ यहाँ चेंजिंग नहीं हुआ है।
आप क्या व्यापार क्या करते हैं आप घाट पर?
व्यापार हमारी छोटी मोटी दुकानें हैं, हम लोग इसी से अपना जीव चलाते हैं गंगा माँ के किनारे, और घाट पर तो कुछ अभी चेंजिंग नहीं हुआ है।
क्या माहौल देख पा रहे हैं आप?
माहौल यही है, बस चुनाव आता है तो मोदी जी हैं, अखिलेश जी हैं, मायावती जी हैं, राहुल जी हैं, सारे लोग आते हैं, केजरीवाल भी आए थे, लेकिन कुछ हुआ नहीं यहाँ पर।
नोटबंदी की गई, सब कुछ किया गया, तमाम चीजें, आप लोग यहाँ पर हैं, पूजा पाठ के कार्यों से आप लोग जुड़े हुए हैं, किस तरीके से प्रभाव पड़ा है आम जनता पे, और अब आप लोग आगे 2017 के विधानसभा चुनाव में आप लोग क्या सोच करके अपने मतदान का प्रयोग करें?
हम लोगों को ज़्यादातर दिक्कत नहीं हुई। हाँ ये दिक्कत हुआ कि नोटबंदी से ये दिक्कत हुआ कि जो कार्य कार्यक्रम उनको करना था वो थोड़े में हुआ। उनको करना था पड़ा थोड़े में चल करके चले गए और आने जाने वाले को यही हमेशा प्रॉब्लम सुनने को मिलता रहता कि रास्ते में क्या नाम से कि ये नहीं मिला वो नहीं मिला पैसे की दिक्कत की वजह से यही सब होता है।
कौन बेहतर है, किसे बेहतर मानते हैं? चार दल हैं जो ताल ठोक रहे हैं, जिसमें से कि अब तो सपा और कांग्रेस का गठबंधन भी हो गया। कौन बेहतर है, किसको आप जो है चुनने का जो आप है डिसाइड करेंगे या किसको आप वोट देंगे?
हम तो भाजपा को चुनने का डिसाइड करेंगे कि हाँ भाजपा है नरेंद्र मोदी जी इसलिए उनको चुनने का उनके पक्ष में जाएँगे हम कि भाजपा।
मुख्यमंत्री जो युवा मुख्यमंत्री हैं अखिलेश यादव, वो भी तो युवा हैं, वो भी तो काफी कुछ काम कर रहे हैं।
वो वो भी काम कर रहे हैं लेकिन उनका काम केवल क्या नाम से ये क्या है कि रोड बन रहा है तो पुल बन रहा है यही सब हो रहा है और कोई व्यवस्था नहीं है जैसे हम लोगों के लिए कोई व्यवस्था नहीं है।
सर आप बताइए, जिस तरीके से गठबंधन हुआ है सपा और कांग्रेस के बीच में, किस तरीके से आप देखते हैं इस गठबंधन को और आपकी क्या अपेक्षाएं हैं, आपकी आपकी क्या उम्मीद?
गठबंधन भाई अपने फ़ायदे के लिए अखिलेश जी ने किया है। कुल मिलाकर के जनता चाह रही थी कुछ बदलाव हो। जो बदलाव में जो है बीजेपी और कांग्रेस थी, जो कांग्रेस जो है संगठन कमज़ोर है, इसलिए बीजेपी को लोग उम्मीद से देख रहे हैं। जहाँ अखिलेश की बात, अखिलेश ठीक है, बढ़िया है। कुल मिलाकर उनकी योजनाएँ फेल रही। लैपटॉप उन्होंने बांटा स्टार्टिंग में कि सबको लैपटॉप दिया जाएगा, बांटा ठीक किया। बाद में बोला जो मेधावी हैं, जो नकल करके पास हुए, उन्हीं को लैपटॉप दिया जाएगा, बाकी सबको काट दिया गया। अब करें देसी घी दिया जाएगा और जो है क्या नाम है, दूध, हाँ दूध का पैकेट दिया जाएगा।
बिल्कुल आप घोषणा पत्र की बात कर रहे हैं जो।
बताइए, दूध का पैकेट देसी घी से थोड़ी प्रदेश चलेगा।
चलिए चलिए और भी लोगों से बात करेंगे, उनसे उनसे भी उनकी राय जानने की कोशिश करेंगे। आप बताइए पंडित जी, आप घाट पर रहते हैं, काफी समय बिताते हैं, यहाँ पर जो लोग आते हैं, जनता जो आती है, कहाँ परिवर्तन आप देख पा रहे हैं, कहाँ कमी रह गई या फिर?
तो ऐसा है कि देखिए परिवर्तन तो बहुत हो रहा है, मोदी जी के आने से परिवर्तन घाट पर हुआ है, मगर गंगा का नहीं परिवर्तन हुआ है। गंगा जो जिस पोजीशन में है उसी पोजीशन में है। अभी लोग नहाने जाते हैं तो गंगे में कचड़े मिलता है, कचड़े मिलता है, लोग नहा कर निकलते हैं कहीं यहाँ बहुत कचरा है।
किसकी कमी है ये, ये कहाँ कमी है,
ये कमी ये कमी देखिए थोड़ा प्रशासन की भी है, थोड़ा हम लोगों की भी है, तो सब लोग को मिलकर साथ लगकर उस चीज़ को आगे बढ़ाना चाहिए, गंगा को स्वच्छ गंगा बनाना चाहिए। अब धीरे घाटों की स्थिति तो बदलाव आ रहा है, धीरे धीरे स्वच्छ बनता जा रहा है, घाटों पर सफाई हो रही है, सुंदरीकरण हो रहा है, ये तो ठीक हो रहा है।
घाटों की क्या स्थिति है? अभी गठबंधन भी हो गया सपा और कांग्रेस में, तो अब इस इसको किस तरीके से, अगर काम किए हैं और अगर जनता संतुष्ट है तो फिर गठबंधन की क्या जरूरत?
हाँ तो गठबंधन की देखिए अपने फायदा के लिए गठबंधन अगर यह जो कार्य किए हैं तो लोग जब इनके संतुष्ट है तो गठबंधन करने की जरूरत नहीं थी।
वह पर्सनल लड़ सकते थे, उनका सिंबल भी साइकिल मिल गया अखिलेश जी को, वह चुनाव लड़ सकते थे।
अभी जो सरकार आने वाली है 2017 में, आप क्या उम्मीद करते हैं और क्या चाहते हैं आप कैसी सरकार आए?
सरकार तो बीजेपी की ही आनी चाहिए क्योंकि केंद्र में बीजेपी की सरकार है।
मानते हैं आप कि केंद्र में जो सरकार है वही राज्य में भी रहने चाहिए, रहनी चाहिए, इसकी क्या वजह है, इसके पीछे की वजह?
इसकी वजह यही है कि जैसे केंद्र से पैसा आया इतना हज़ार करोड़ रुपया काशी के विकास के लिए, उसमें अभी तक कोई खर्च नहीं हुआ।
मानते हैं घपला होता है, घोटाला होता
हाँ, घपला घोटाला तो है ही है, तभी ना कि पैसा आया लेकिन कहीं कुछ हो नहीं रहा है। मात्र अभी मोदी जी भी केवल बेचारे झाड़ुए लगवा रहे हैं, झाड़ू के अलावा कोई गंगा प्रदूषण को लेके मंत्रिमंडल भी बना, उमा जी भी आई, ये घोषणाएं भी बहुत हुई कि ये सफाई होगा वो सफाई होगा। और दूसरी बात है कि हम लोगों का जो पब्लिक है उसका भी है, पढ़े लिखे होने के बाद भी हम लोग मूर्खता की ओर अग्रसर हैं। इस नाते हम लोग जो है कोई भी बात को जल्दी मानने को तैयार नहीं होते, अपनी मनमानी ही करते हैं। तो अगर पब्लिक वे में हर व्यक्ति ये सोच ले कि मुझे गंगा जी में कूड़ा नहीं फेंकना है, मलबा नहीं फेंकना है, तो अपने आप गंगा जी की शुद्धिकरण होगी। और गंगा जी की शुद्धिकरण के लिए किसी मशीन की आवश्यकता नहीं है। जो गढ़वाल में ये बन गया है 45 किलोमीटर का डैम, और वहाँ गंगा जी को जो बांध दिया गया, अगर वो अविरल धारा आज भी चालू हो जाए तो गंगा जी की सफाई ऑलरेडी 70% अपने आप हो जाएगी।
है। अच्छा, बेहतर कौन है? आप कह रहे हैं, आपने तो पहले भी कह दिया है कि केंद्र की जो सरकार है वही राज्य में भी सरकार आनी चाहिए।
बहुत से पहले लोग कभी लोग कहा करते थे कि मन भावे मोहे काशी की गली, गली गली जहाँ सिद्ध विराजे, हाँ हाँ गली गली जहाँ देव विराजे और सिद्ध विराजे थली थली, मन भावे मोहे काशी की गली।
तो मतलब सीधे तौर पर उम्मीद आप लगाए हुए हैं कि जो केंद्र की सरकार है वही राज्य में भी आए, तभी जाकर के विकास होगा। हमारे साथ यहाँ पर जो है नाविक समुदाय के भी जो लोग हैं वो जुड़े हुए हैं, इनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। ये लोग भी अच्छा खासा वक्त जो है घाटों पर बिताते हैं और काफ़ी साल, काफ़ी दिनों से ये यहाँ पर मौजूद है। गंगा को बेहद करीब से जानते हैं। बात होगी यहाँ पर गंगा की, घाटों की और तमाम उन वादों की और दावों की जो यहाँ पर सरकारों ने किया था, चाहे केंद्र सरकार की बात करें या फिर राज्य सरकार की। स्पष्ट तौर पर हम जानने की कोशिश करेंगे। आपसे चालू करेंगे सबसे पहले, काफी पुराना रिश्ता है आप लोगों का गंगा मैया से, कितना परिवर्तन आया है? आगे 2017 विधानसभा चुनाव है, क्या कुछ दिमाग में है, किस आधार पर आप वोट करेंगे?
फिलहाल तो जाति समीकरण वाला मामला था पहले कि जाति जाति के सिस्टम से देखते हुए कि किसका कितना परसेंटेज है उस हिसाब से लोग वोट देते थे टिकट मिलता रहा वोट देते थे। अब ऐसा नहीं है लोग लोक लोकतंत्र का सिस्टम है। अब जनता जो है जागरूक हो गई है और समझ गई है कि किसको वोट देना है किसको वोट नहीं देना है। और रह गया घाट का तो घाट तो जैसे पहले था आज भी वही घाट है। अब तरह तरह की संस्थाएँ जो बना के घाट किनारे आई हैं और घाट पर जो सफाई अभियान कर रही हैं, लेकिन हमारा मानना ये है कि जो घाट किनारे जो रहने वाले यहाँ के बासिंदे हैं, जब तक उनको ये प्रोजेक्ट नहीं दिया जाता है तब तक ये यहाँ का कोई सफाई करी कर ही नहीं पाएगा।
अच्छा, आपने एक बहुत अहम बात कही कि जो घाट की स्थिति पहले थी आज भी वैसे ही है। यहाँ पर आप लोगों ने ही 2014 में नरेंद्र मोदी को जिता करके सांसद बनाया। बनारस उस वक्त कहा जा रहा था कि बनारस सांसद नहीं बल्कि प्रधानमंत्री जो है चुन रहा है। तो ऐसे में प्रधानमंत्री के आने से कितना विकास हुआ है घाटों का, गंगा की क्या स्थिति है, राज्य सरकार का भी क्या योगदान रहा है, इस पर भी हम आपकी राय जानने की कोशिश करेंगे और इसी से हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि आप 2017 विधानसभा चुनाव में किस दल को बेहतर मानते हैं।
फिलहाल तो हम लोग जिस हिसाब से अभी तक में हम लोग जो देखे हैं, माझी समाज, माझी बिंद समाज जो है, आज तक जो भी काम उत्तर प्रदेश में और बनारस के लिए जो भी सड़कें देखिए और पेंशन वगैरह देखिए, लैपटॉप से हो गया, जो भी लाभ दिया है वो अखिलेश यादव ने दिया है।
आप किसको वोट देंगे? वोटिंग किसको?
अखिलेश जी को।
क्या वजह है इसके पीछे की, क्या वजह है?
सबका देखते हैं अब क्या।
मतलब वो अखिलेश जी आएंगे तो विकास करेंगे, आप लोगों की भी जो हालत है वो बेहतर होगी।
जी। जी।
चलिए, तो यहाँ पर जो राय है वो निकल करके बाहर आ रही है। मल्लाहों की भी हमने तमाम घाटों पर तमाम लोगों से बात की है, पंडों से भी बात की, मल्लाहों से भी उनकी राय जानने की कोशिश की, उनके हालात पर भी चर्चा हुई और गंगा और घाटों का कितना जो है उद्धार हो पाया है, कितना परिवर्तन आ पाया है, इस पर भी हमने बात की है। तमाम ये जो राय है वो यहाँ से निकल करके सामने आई है और ज़रूर 2017 विधानसभा चुनाव की बात करें तो जनता अपने हिसाब से सरकार को चुन करके ले आएगी और जनता की उम्मीदें और अपेक्षाएं भी काफ़ी हैं।